Satudi Teej. सातुड़ी अर्थात sattu teej भारतीय संस्कृति का एक विशिष्ट पर्व है। sattu teej वास्तव में संपूर्ण राजस्थान का एक महत्वपूर्ण पर्व है। इसका महत्व ठीक वैसा ही है जैसा कि उत्तर भारत में करवा चौथ आदि का होता है। अब जब संपूर्ण भारत की संस्कृति एक हो चुकी है तो ये दोनों पर्व भी देश के अधिकांश भागों में मनाए जा रहे हैं। इसके पीछे भावना भी समान है, अखंड सौभाग्य की कामना। कुंवारी लड़कियां भी इसे अच्छे वर की कामना से करती हैं। जिस तरह तलवार एवं कृपाण से पिंडों को बड़े कर हमारे पूर्वजों ने खाया था, उसी तरह आज भी बड़ा करने की परंपरा चली आ रही है। इसी दिन बहत्तर उमराव के भगवान शिव एवं माता पार्वती के आशीर्वाद से पुनः जीवित होने पर उनकी पत्नियों में हुई असीम खुशी ने एक महोत्सव का रूप धारण कर लिया था। अनेक दिन तपस्या में लीन महिलाओं ने अपना उपवास जंगल में उपलब्ध कच्चे दूध, ककड़ी, नींबू एवं प्रभु द्वारा प्रदत्त Sattu को ग्रहण करके तोड़ा था। ठीक इसी प्रकार से आज भी महिलाएं Teej के दिन उपवास रखकर शाम को निमड़ी की पूजा करके चंद्र दर्शन कर अर्घ देती हैं एवं अपना उपवास कच्चे दूध, Sattu, ककड़ी व नींबू से तोड़ती हैं। इसमें विशेष रूप से चार प्रकार के Sattu बनाए जाते हैं। परंपरा अनुसार जिस स्त्री के विवाह के बाद प्रथम सावन आया हो उसे ससुराल में ही रखा जाता है, अतः पकवान बनाकर बेटियों को सिंदारा भी भेजा जाता है। इस पर्व की खास बात यह है कि स्त्रियों के अलावा पुरुष भी इस व्रत को रख सकते हैं।